आब नहीं इज्जत नहीं, नैनन नहीं स्नेह, तुलसी वहाँ न जाइए चाहे कंचन वर्षे में। सज्जनों, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से संदेश देना चाह रहा हूँ कि जिस प्रकार माता सती बिना बुलाए अपने पिता प्रजापति दक्ष के यहाँ गई और जब अपने स्वामी का हिस्सा यज्ञ में नहीं मिला तो वह अग्नि में भस्म हो गई। तो बिना बुलाए कहीं पर भी नहीं जाना चाहिए। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से विस्तार पूर्वक सती चरित्र सुनाने जा रहा हूँ। इसकी अवधि लगभग एक घंटा चौदह मिनट है। अगर आप इस सती चरित्र को सुनते हैं तो भक्ति मैया आपके हृदय में निवास करेगी, भक्ति जाग उठेगी, आपके अंदर एक अलग तरह की तरंगति उत्पन्न होगी। जब आप इस चरित्र को विस्तार पूर्वक सुनेंगे। सती चरित्र से पहले कुछ श्लोकों में मैंने मंगलाचरण बोला है। आप मंगलाचरण के बाद सती चरित्र विस्तार पूर्वक सुन पाएंगे। अगर आप हमारे इस वीडियो को विस्तार पूर्वक पूरा देखते हैं तो हमारा उत्साहवर्धन होगा और हम इसी प्रकार की वीडियो आपके सामने प्रस्तुत करते रहेंगे। हमारा उत्साहवर्धन करते रहिए। राधे राधे, जय श्री राधे। सबसे पहले मंगलाचरण सुने। सभी दर्शकों को राधे राधे, जय श्री राधे। दर्शकों, हम अपने YouTube channel के माध्यम से आपको सती चरित्र सुनाने जा रहे हैं। सती चरित्र सुनाने से पहले हम मंगलाचरण करते हैं, तो आप हमारे इस सती चरित्र को ध्यानपूर्वक सुनेंगे तो आपका अवश्य ही कल्याण होगा। आप समझ पाएंगे कि श्रीमद् भागवत कथा वास्तव में ही यह अमर कथा है। आप भक्ति में सराबोर हो जाएंगे। आप ध्यानपूर्वक सुने, मन लगाकर सुने। हम सबसे पहले वंदना करते हैं। अस्मत् गुरुभ्यो नमः, अस्मत् परम गुरुभ्यो नमः, अस्मत् सर्व गुरुभ्यो नमः, श्री राधा कृष्णाभ्यम नमः, श्रीमते रामानुजाय नमः। लंबोदरं परम सुंदरमेकदन्तं पीताम्बरं त्रिनयनं परम पवित्रं उद्भववाकर्णं निभो जलकांत कांतं विघ्नेश्वरं सकल विघ्नहरं नमामि। शरीरं स्वरूपं ततो वकलत्रं यशश्चारचित्रं धनं मेरतुल्यं मनश्चैन लग्नं श्रीगुरुरङ्घ्रपद्ये ततः किं ततः किं ततः किं ततः किं। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरेत। जयत जयत देवो देवकी नंदनो अयं जयत जयत कृष्णो वृष्णवंश प्रदीप जयत जयत मेघ श्यामल कोमलांगम जयत जयत पृथ्वी भार नाशो मुकुंद है। कृष्ण तुदीय पद पंकज पंजरांते अद्वयमेव सतमानस राजहंस है। प्राण प्रयाण समय कपवात पित्तै कंठावरोधनौ विदौ स्मरणं कुतस्ते। बरहापीडं नटवरवपो कर्ण्यो कर्णकारं बिभ्रद्वास कनकपीशं वैजयन्तीं च मालां। रन्ध्रान् वेणोर्धरसुधया पूरयन् गोपवृन्दैरो वृन्दारण्यं स्वपदरमणं प्रावसद्गीतकीर्ति। करारविन्देन पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मामि। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः। अंजनी नंदनं वीरं जानकी शोकनाशनं कपीशमक्षहन्तारं वंदे लंका भयंकरं। मूकं करोति वाचालं पंगलंगयते ग्रं यत्कृपातमहं वंदे परमानंद माधवं। भक्त भक्त भगवंत गुरु चतुर्नाम वप एक, इनके पदवंदन किए नासत विघ्न अनेक।
ध्येयं सदा परभग्नं भीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं। भृत्यादत्यहं प्रणतपाल भवादपोतं वंदे महापुरुषते चरणारविन्दं। त्यक्त्वा सदसजसरेप्स राजलक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा यद्गादरण्यं। मायामृगं दयत ये पसित मन धावत वंदे महापुरुषते चरणारविन्दं। बंसी विभूषित करा नवनीर धावा पीताम्बरादरुण बिम्बलादरोष्टा पूर्णेन्द्र सुंदर मुखादरविंद नेत्रा कृष्णात् परम किमपि तप्तं वहं न जाने। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्निमीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। जय जय श्री राधा रमण जय जय नवल किशोर जय जय गोपी चित चोर प्रभु जय जय माखन चोर। वृंदावन सो वन नहीं नंदगाम सो गाम बंसी बट सो बट नहीं कृष्ण नाम सो नाम। राधा मेरी स्वामिनी मेरा देखो दास जन्म जन्म मोह दीजियो सुवृंदावन सोवास। प्रेम सरोवर प्रेम को बरो रहो दिन नैन जहाँ श्री राधे पग धरे श्याम धरो दो नैन। वृंदावन के वृक्ष को मरम न जाने कोई डाल डाल और पात पात श्री राधे राधे होई। मेरी भवादा हरो राधा नागर सोई जातन की छाई परे श्याम हरित मन होय। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्र विनाशाय श्री कृष्णाय वयं नमः। यम प्रवजंत मनपेतमपेत कृत्यम द्वैपायनो विरह कातर आज भाव पुत्रेति तन्मयतया तरभो विनेदुष तम सर्वभूत हृदय मुनुमान तो अस्मि।
अहो वकियं स्तन कालकूटं जिज्ञांसयापायदप्य साध्वी लेभे गतिं दातृचितां ततोनयं कं वा दयालु शरणं व्रजेम। अहमेवास्मेवाग्रे नान्यद् यद् सत सत परम। पश्यादहं यदेतच्च योऽवशिष्येत सोऽस्म्यहम्। ऋतेर्थ यत प्रत्येतन प्रत्येत चात्मनि तद्विद्यादात्मनो मायां यथा भासो यथा तमः। यथा महान्त भूतानि भूतेषु चावचेष्णु प्रविष्टान्य प्रविष्टानि तथा तेषु न ते स्वम्। एतावदेव जिज्ञासं तत्त्वजिज्ञासुनात्मनः अनुवृत्तिरेकाभ्यां यत् स्यात् सर्वत्र सर्वदा। भगवत प्रेमियों, अब हम सती चरित्र प्रारंभ करते हैं। ब्रह्मणो गुण वैश्याम विसर्ग पौरुष स्मृत है। ब्रह्मा जी से लेकर चराचर जगत की जो स्थूल सृष्टि है, यही विसर्ग है। चतुर्थ स्कंद के 31 अध्याय में चार पुरुषार्थों का वर्णन किया गया है। दक्ष प्रजापति के चरित्र के माध्यम से धर्म पुरुषार्थ का, ध्रुव चरित्र के रूप में अर्थ पुरुषार्थ का, काम पुरुषार्थ के रूप में पृथु चरित्र का और मोक्ष पुरुषार्थ के रूप में पुरंजन उपाख्यान का वर्णन किया गया है। मनोस्तु शतरूपायां तृष्ण कन्याश्च जज्ञिरे आकुतिर्देवहूतिश्च प्रसूतिरिति विश्रुता। श्लोक संख्या चार, अध्याय एक, प्रथम श्लोक। श्री मैत्रेय जी कहते हैं, विदुर जी स्वायंभुव मनु और महारानी शतरूपा की आकृति देवहूति और प्रसूति नामक तीन कन्याएं हुई। आकुति का विवाह रुचि नाम के प्रजापति से हुआ, जिनसे यज्ञ नारायण का जन्म हुआ। बोलिए यज्ञ नारायण भगवान की जय।
इनका विवाह दक्षिणा देवी से हुआ। यज्ञ पूर्ण तभी होता है जब यज्ञ में ब्राह्मणों को भरपूर दक्षिणा दी जाए। यज्ञ भगवान से तोष, प्रतोष, संतोष, भद्र, शांति और इडस्पति आदि बारह पुत्र हुए। विदुर जी ब्रह्मा जी के मानस पुत्र अत्रि का विवाह अनुसुईया से हुआ। जब ब्रह्मा जी ने इन्हें संतान उत्पन्न की, उत्पन्न करने की आज्ञा दी तो ये यक्ष नामक कुल पर्वत पर तपस्या करने लगे। उनकी तपस्या से प्रसन्न हो ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों प्रकट हो गए। तो अत्रि मुनि ने तीनों को देखा तो कहने लगे, एको महे भगवान विबुध प्रधान चितीकृत प्रजननाय कथम नो यूयम। एको मये है भगवान विबुध प्रधान चितीकृत प्रजननाय कथम नु यूयम। श्लोक संख्या चार, अट्ठाईस, एक। मतलब कि चारवा अध्याय अट्ठाईसवें श्लोक का पहला भाग। मैंने संतान प्राप्ति की इच्छा से एक परमेश्वर का ध्यान किया था, तो आप तीनों में वे कौन हैं? भगवान नारायण ने कहा, मुनि अत्रि, तुमने जिस ईश्वर का ध्यान किया है वह हम तीनों हैं। मैं पालन करता हूँ, ब्रह्मा जी रचना करते हैं और शिव जी संहार करते हैं। हम तीनों के अंश से तुम्हें एक एक पुत्र की प्राप्ति होगी। अत्रि मुनि को ब्रह्मा जी के अंश से चंद्रमा की प्राप्ति हुई, विष्णु के अंश से योगवेत्ता दत्तात्रेय की और भगवान शंकर के अंश से दुर्वासा ऋषि की प्राप्ति हुई। मनु की तीसरी पुत्री प्रसूति का विवाह दक्ष प्रजापति से हुआ, जिससे सोलह कन्या हुई, जिनमें से तेरह का विवाह धर्म से, एक का अग्नि से, एक का पितरों से और सबसे छोटी सती का विवाह भगवान शंकर से हुआ। धर्म की पत्नी मूर्ति देवी से नर नारायण भगवान का जन्म हुआ। बोलिए नर नारायण भगवान की जय। सभी के कुल की वृद्धि हुई, परंतु भगवान शंकर की पत्नी सती से किसी भी संतान की प्राप्ति नहीं हुई, क्योंकि उनके पिता दक्ष प्रजापति ने भगवान शंकर का अपमान कर दिया था, जिसके कारण युवावस्था में ही सती ने अपने देह का त्याग कर दिया। विदुर जी कहते हैं, पूछते हैं, मुनिवर, भगवान शंकर तो शीलवानों में श्रेष्ठ हैं और दक्ष प्रजापति अपनी पुत्रियों से बड़ा स्नेह करते थे। फिर उन्होंने किस कारण से भगवान शंकर से द्वेष किया? विदुर जी के इस प्रकार प्रश्न पूछने पर मैत्री मुनि जी कहते हैं, पुरा विश्वसृज्यां सत्रे समेता परमर्षये तथा मरगणा सर्वे सानगा मनयोग्नये। चौथा अध्याय दूस, दूसरा श्लोक का चौथा हिस्सा, चौथा भाग है। विदुर जी, जब ब्रह्मा जी ने दक्ष प्रजापति को प्रजापतियों का अध्यक्ष बना दिया तो उसका अपमान इतना बढ़ गया कि परम पूज्य गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, नहिं कोउ अस जन्मा जग माही, प्रभुता पाए जाए मद नाही। इस संसार में ऐसा कोई व्यक्ति उत्पन्न ही नहीं हुआ जो ईश्वर को पाकर मतवाला न हुआ हो। मद मतलब घमंड, अहंकार ना हो। किसी को अपनी सुंदरता पर घमंड है तो किसी को अपने बाहुबल का घमंड है, किसी को अपने घने पुत्र होने का घमंड है तो किसी को अपनी अधिक शिक्षा का घमंड है, तो किसी को धन का, तो किसी को पद प्रतिष्ठा का। मतलब कि ऐसा कोई उत्पन्न ही नहीं हुआ जो पाकर मतवाला ना हुआ हो। एक बार प्रजापति का सत्र जिसमें बड़े बड़े देवता ऋषि मुनि सभी एकत्रित हुए, अंत में सभा के अध्यक्ष उस दक्ष प्रजापति ने सभा में प्रवेश किया तो उसे देखकर सभी देवता खड़े हो गए, लेकिन भगवान शिव शंकर जो है बैठे ही रहे। भगवान शंकर ध्यान में मग्न थे, जिसके कारण वह खड़े ना हो सके। दक्ष प्रजापति ने जब ब्रह्मा जी की ओर बैठा हुआ देखा तो सोचा कि यह पिताजी हैं, कोई बात नहीं। परंतु जब बैठे हुए भगवान शंकर पर दृष्टि गई तो क्रोधित हो गए, कहने लगा, सुनो देवताओं और ऋषियों, मैं शिष्टाचार की बात कर रहा हूँ, सावधान होकर सब सुन लीजिए। केवल एक ही बात कहना चाहूँगा कि विशिष्ट लोगों में विशिष्ट लोगों का आगमन होना चाहिए। सभ्य समाज में एक भी असभ्य व्यक्ति आकर बैठ जाए तो सभा का स्वरूप ही बिगड़ जाता है। सब एक दूसरे का मुंह देखने लगे, यहाँ असभ्य कौन दिखाई पड़ रहा है? ये दक्ष ने किसको इशारा किया है, किसके बारे में कह रहे हैं? दक्ष ने कहा, इधर उधर क्या देख रहे हो, तुम्हें ये शंकर दिखाई नहीं पड़ रहा। शिष्ट लोग में बैठता तो शिष्टारा, शिष्टाचार आता, 24 घंटे भूत प्रेतों में संग में घूमते रहने वाला क्या शिष्टाचार और सभ्यता समझेगा? ये तो हमारे लिए कलंक है। अयम तो लोकपालानां यशोघ्न निरपत्रय सदुराचरित पंथा येन स्तब्धेन दूषते। श्लोक संख्या चार का चौथा अध्याय, दूसरा श्लोक, दसवां भाग। लोकपालों में हमारी प्रतिष्ठा के यश को धूमिल करने वाला, नष्ट करने वाला है। निरपत्र लज्जा तो इसमें बिल्कुल भी नहीं है। ये निर्लज्ज है, बुरी तरह गालियां देना प्रारंभ कर दिया। एक संत तो कहते हैं कि ठीक ही कह रहा है, इसने क्या कहा, ये हम लोकपालों के यश को धूमिल कर देता है, तो ठीक बात तो है ही है। अगर मुख्यमंत्री जी सभा में हों, चारों तरफ से उनकी जय जयकार जिंदाबाद के नारे अगर लग रहे हों, पड़ रहे हों, उसी समय अचानक प्रधानमंत्री जी आ जाएं तो सारी जनता मुख्यमंत्री जी को छोड़कर भागेगी कि नहीं? तो उनके सामने अपने से बड़ा कोई महान व्यक्तित्व आ जाए तो छोटा व्यक्ति उनके सामने धूमिल हो जाता है। तो भगवान शिव का ऐसा प्रभाव है, ऐसा तेज है, ऐसा वैभव है कि जहाँ भी जाते हैं बड़े बड़े लोकपालों का यश उनके सामने धूमिल हो जाता है। निरपत्र का एक अर्थ तो होता है कि निर्लज्ज, लेकिन भक्तों ऐसा भी नहीं। निरपत्र का दूसरा अर्थ संसार में जिनका कोई त्राण करने वाला, रक्षा करने वाला नहीं, संसार में जिसका कोई भी रक्षक नहीं होता, ऐसे अनाश्रितों को रक्षा प्रदान करने वाले, आश्रय प्रदान करने वाले भगवान शंकर हैं। एक बार ऐसे ही सांप बिच्छू रोते हुए आए, महाराज आपने हमें क्यों पैदा किया? शिवजी ने कहा, पूछा, तुम्हें क्या समस्या है? सर्व बिच्छू सब बोले, महाराज हमें जो देखता है हमारा मुंह कुचल कर ही फेंक देता है, दुनिया वाले मार ही डालते हैं, जिंदा छोड़ते ही नहीं, इतनी घृणा हमसे है। भोलेनाथ ने कहा, सबको छोड़ो, मेरे पास आ जाओ। और उठा उठाकर उन सांप बिच्छुओं को ही अपने हृदय का हार बनाकर धारण कर लिया। भुजगेंद्र हारम, भुजंगों को ही जो अपना हार बना ले, सांप बिच्छुओं को ही अपना कुंडल बना लिए। दुनिया जिनसे घृणा करती है उन्हें आश्रय भोलेनाथ देते हैं।
आग धतूरा कोई पसंद नहीं करता। भोलेनाथ ने कहा कि हमें चढ़ाओ, जिनका कोई रक्षक नहीं, उन्हें सुरक्षा आश्रय प्रदान करने वाले भगवान शिव शंकर हैं। तो महापुरुष लोगों, लोग तो निंदा में भी अपनी स्तुति निकाल लेते हैं। चश्मा जिस रंग का होता है होता है वैसा ही संसार दिखाई देता है। आज अभिमान के रंग में रंगा हुआ दक्ष जब भगवान शंकर को देखता है तो उसे दोष ही दोष नजर आ रहे हैं। ये शिव निर्लज्ज है, हमारे यश को धूमिल कर देने वाला है, इसके साथ बैठने का धर्म नहीं। एक ने दक्ष से पूछा, तुम्हें इतने दोष दिखाई पड़ रहे हैं तो फिर बेटी क्यों ब्याह दी अपनी? जब बेटी का हाथ सौंपा तब तुम्हें यह दोष दिखाई नहीं पड़े। तब तो दक्ष और गर्म हो गया, ये मेरा दामाद बनेगा, मैं इससे अपनी बेटी कभी जीवन में ब्याह आने वाला नहीं था। मैंने अपने पिता ब्रह्मा जी का आदेश करने के लिए अपनी बेटी इसे ब्याही थी, अन्यथा कहाँ मेरी मृग लोचनी कन्या और कहाँ ये बंदर जैसी आंख वाला शंकर। दक्ष बोला, मैंने अपनी मृग लोचनी कन्या का विवाह इस मरकट लोचन के साथ कर दिया। ऐसे ऐसे कटु वाक्य बोले कि नंदीश्वर जी से नहीं रहा गया, तमक कर खड़े हुए कि अभी इसे जवाब देता हूँ। पर भोलेनाथ ने इशारा किया, चुप बैठो, चुप बैठो। नंदीश्वर ने कहा, वाह महाराज, आपको कोई बंदर की आंख वाला बोले, आपके बारे में बुरा कहे और मैं चुपचाप बैठा रहूं। हरे हरे निंदा सुनहि जो काना, होए पाप गौ घात समाना। नंदीश्वर बोले, स्वामी आपकी निंदा सुनने वाला को गौघात का पाप लगता है, मैं आपका दोष न देख सकता हूँ न सुन सकता हूँ। भोलेनाथ मुस्कुरा कर मुस्कुरा मुस्कुरा पड़े और अरे भाई कोई बात नहीं, गाली दे रहे हैं तो क्या हुआ, हमारे ससुर जी हैं। बेटा ससुराल की गाली सबको सुननी पड़ती है, अंतर इतना है कि और लोग शादी में गाली सुनते हैं, हम शादी के बाद सुन रहे हैं, तुम भी सुन लो। अनुमति नहीं मिली तो नंदीश्वर बेचारे मन मार कर रह गए और शिवजी से बोले, ठीक है महाराज सुनो। और दक्ष का दुस्साहस बढ़ता ही चला गया। स्थिति ये आ गई कि क्रोध में भरे दक्ष ने अंतोगत्वा भगवान शिव को शाप दे डाला, आज के बाद इस शंकर को किसी भी यज्ञ में कोई भाग ना दिया जाए। जब शाप दिया तो नंदीश्वर से अब रहा नहीं गया और खड़े होकर बोले, ए प्रजापति दक्ष, तुझे ये पद क्या मिल गया, तू इतना अपमानी हो गया, अपमान से भर गया। जब से आया है तब से हमारे भोलेनाथ के अपमान में बड़बड़ाता जा रहा है, इसीलिए मेरा साप है कि तुझे बकरे का मुंह लग जाए। भृगु जी खड़े खड़े दाढ़ी पर हाथ घुमाकर बोले, ए नंदी, ये ससुर दामाद का आपसी झगड़ा है, तू बीच में क्यों बोला? मैं भी साप देता हूँ कि शिव जी के गण पाखंडी हो जाएं। शिव जी के सारे गण हो, खड़े हो गए। ए बुढ़े बाबा, तूने हमें पाखंडी कैसे कहा? हम भी साप देते हैं कि तेरे जैसे चाटुकार ब्राह्मण भिखमंगा बन जाएं। सर्वभक्षा दुजाता है। भोलेनाथ ने कहा, अरे राम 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 राम, स्वागत समारोह हो रहा है या कोई साप समारोह हो रहा है? सब एक दूसरे को साप दिए ही जा रहे हैं, आक्षेप लगाते जा रहे हैं एक दूसरे पर। भोलेनाथ को लगा कि सब गड़बड़ हमारे कारण, इसीलिए हम ही यहाँ से खिसक जाते हैं। भोलेनाथ ने अपने सब गण को शांत किया, देखो भाई, सब शांत हो जाओ और अपने घर वापस चलो। समस्त गणों को शांत करके भोलेनाथ तो कैलाश चले गए, परंतु दक्ष के हृदय का क्रोध अभी शांत नहीं हुआ। मन में एक गांठ लग गई। रहमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाय, टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। देखिए सज्जनों, अगर एक बार धागा टूट जाता है तो वह ऐसा धागा नहीं होता है जैसा कि था, उसमें गांठ ही पड़ जाती है। तो रहीम दास जी कहते हैं कि रहमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। वो गांठ गठीला ही हो जाता है धागा, फिर वह वैसा धागा नहीं रहता है जैसा कि धा, धागा होता है। ऐसे ही संबंधों को आप बना के रखिए। अगर आपने रिश्तेदारों को भाईचारे में कहीं भी आपने गलत बोल दिया तो फिर गांठ ही पड़ जाती है, फिर वह रिश्ता रिश्ता नहीं रहता है। इसीलिए अपने रिश्तों को संजो करके रखिए। एक बार धागा टूट गया तो आप गांठ लगाकर जोड़ तो सकते हैं, पर वह गांठ अलग चमकती रहती है कि यहाँ से टूटा है। ऐसे ही प्रेमी जनों में लोगों के द्वारा सुलह तो कराया जा सकता है, परंतु वह सामंजस्य चाहे जितना हो जाए, मन में एक गांठ तो लगी रहती है कि उस दिन से मुझसे ऐसा बोला था।
शिवजी के द्वेष करके अब की बार दक्षिणे हरिद्वार कनखल में एक बड़े विराट यज्ञ का आयोजन किया। संपूर्ण ब्रह्मांड से सब देवी देवता बुलाए गए, पर देवादि देव महादेव को कहीं कोई चिट्ठी पत्री नहीं, कोई निमंत्रण नहीं भेजा गया। परंतु भोलेनाथ तो अपने कैलाश में आनंद कर रहे थे। यज्ञ की तिथि आई तो देवताओं के विमान उड़ने लगे, गड़गड़ाते हुए तो देवताओं के विमान हैं वह सब कैलाश पर्वत के ऊपर से निकले। अब देखिए, सब देवताओं को मालूम है कि भोलेनाथ इस यज्ञ में नहीं बुलाए गए, तब भी देवता अपने विमान भोले बाबा के ऊपर से ही निकाल रहे हैं। जब दो प्रेमियों में खटपट होती है तो तीसरे लोग बड़ा फायदा उठाते हैं। मामला शांत भी हो रहा हो तो और तूल पकड़ता है, क्रोध ना आ रहा हो तो और आ जाए कि देखो हम अपने घर बैठे हैं और लोग हमारी ससुराल जा रहे हैं। पर भोलेनाथ को तो कुछ आपत्ति नहीं, अपनी आंख बंद करके अपने स्वरूप के आनंद में मत हैं, मस्त हैं। पर देवी सती का मन डगमगा रहा है कि आज सवेरे से ही विमानों की छड़ी नहीं टूट रही है, एक के पीछे एक विमान गड़गड़ाता चला जा रहा है। आखिर कुंभ का पर्व तो इस वर्ष है नहीं, तो ये सब देवता हरिद्वार की तरफ क्यों भाग रहे हैं। अब कुछ देवांगनाओं को जब विमानों में जाते देखा तो भगवती सती ने इशारे में पूछा, बहन कहाँ जा रही हो? देवांगनाओं ने कहा कि अरे बहन, तू अभी घर ससुराल में ही बैठी है क्या? तुझे नहीं मालूम कि तेरे मायके में तेरे पिता ने कितना बड़ा यज्ञ किया है, सारी दुनिया वहाँ भाग रही है और तू अपनी ससुराल में अभी तक बैठी है। सती जी के तो होश उड़ गए, अरे राम राम, मेरे मायके में यज्ञ है और तुझे ही नहीं मालूम। सती जी मुस्कुरा कर बोली, हाँ हाँ बहनों, तुम सब चलो, मैं बस अभी तैयार होके आ रही हूँ। पर माता सती के मन में एक बड़ा ही द्वंद्व खड़ा हो गया, ये कैसे हो गया? मैं तो अपने पिता की बड़ी लाडली हूँ, फिर पिताजी ने मुझे क्यों नहीं बुलाया? अब ये सब कारण तो वहाँ जाने के बाद ही पता चलेगा, पर बिना निमंत्रण के मेरे भोले बाबा तो संभवतः जाने वाले नहीं। क्या करूं, अच्छा एक बार कोशिश तो करके देखती हूँ। माता सती ने आकर भोले बाबा के चरण दबाना प्रारंभ कर दिए। भोले बाबा ने मुस्कुराते हुए पूछा, देवी क्या बात है? सती जी बोली, कुछ नहीं महाराज, हम पतिव्रता का धर्म ही पति की सेवा करना है और मैं तो अपने धर्म का निर्वाह मात्र कर रही हूँ। भोले बाबा हंसकर बोले, देवी जी आप कुछ ज़्यादा ही धर्म निभा रही हैं, निसंकोच बताइए आपके मन में क्या है। तब सती जी ने अपनी बात घुमाकर कही, प्रजापतेस्ते स्वरस्य सांप्रतं निर्यापितो यज्ञमहोत्सवः किल। वयं च तत्राविश्राम वाम ते यदर्थितां विविधा व्रजन्ति। प्रजापतस्ते स्वरस्य सांप्रतं निर्यापितो यज्ञ महोत्सव किल। वयं च तत्राभिश्राम वाम ते यद्यर्थितामि विविधा व्रजन्ति। चौथा स्कंद, तीसरा अध्याय, आठवां श्लोक। सती जी बोली, हे भोलेनाथ, जरा दृष्टि उठाकर ऊपर तो देख लीजिए। भोलेनाथ ने कहा, वो तो मैं सवेरे से ही देख रहा हूँ। सती जी ने पूछा, क्या देख रहे हो महाराज? शिवजी बोले, इन विमानों को। सती ने कहा, आप देखते रहो, देखते ही रहिए सारे दिन ये विमानों को, पर आपको शायद ये नहीं मालूम कि सारे विमान आपकी ही ससुराल जा रहे हैं। वहाँ पर आपके ससुर जी ने बहुत विशाल यज्ञ का आयोजन किया है, इसलिए तो ये सारे विमान उस यज्ञ में सम्मिलित होने के लिए आपकी ससुराल की तरफ जा रहे हैं। अब जरा माता सती की शब्द शैली तो देखिए। माताएं जब अपने मायके की बात करती हैं तो बड़ा अकड़ कर बात करती हैं कि मेरे मायके में अपने कभी सुना नहीं होगा, ऐसा कभी देखा नहीं होगा, मेरे पिताजी के द्वारा इतना बड़ा यज्ञ हो रहा है तो मेरा मेरा शब्द ज़्यादा बोलती हैं। पर आज सती जी ने एक बार भी नहीं कहा कि मेरे मायके में या मेरे पिता ने कुछ भी नहीं कहा। सती जी बोली, हे भोलेनाथ, आपके ससुर जी ने आपकी ससुराल में बहुत बड़ा यज्ञ किया है ताकि भोलेनाथ को अपनत्व प्रतीत हो। भोलेनाथ हंसकर बोले, देवी, तो क्या ससुराल से हमारे लिए कोई निमंत्रण आया था क्या? सती जी ने कहा, महाराज आया तो नहीं, पर भेजा जरूर होगा। कभी-कभी डाक गड़बड़ा जाती है, आपने देखा होगा हम चिट्ठी पत्री का आदान प्रदान करते हैं तो डाक काफ़ी लेट हो जाती है, तो इसी प्रकार जो है चिट्ठी जरूर भेजी होगी, किसी कारण से पहुंच नहीं पाई। महाराज मेरे मन में तो बस एक ही कामना है कि हम सोलह बहन हैं, विवाह के बाद से बहनों से कभी मिलना जुलना नहीं हुआ, सबसे मिलने का, सबको देखने का बहुत मन हो रहा है। आप भी सबसे मिलोगे तो कितना आनंद आएगा। भोलेनाथ देवी सती की उत्कट उत्कंठा को जान गए कि इनके मन में मायके जाने की बड़ी प्रबल इच्छा है तो हंसकर बोले, देवी, जाने आने में तो हमें भी कोई आपत्ति नहीं, चल चलते तुम्हारा कहना भी बिल्कुल उचित है कि ऐसे अवसरों पर ही स्नेही जन, मतलब जो हमारे प्यारे, हमसे प्यार करने वाले हैं, अपने लोग हैं, वो ऐसे ही मौके पर मिलते हैं, भेंट होती है, सबसे मिलना जुलना होता है, परंतु जाने आने में आनंद तब आता है कि हम जाएं और हमें देखते ही लोग गदगद हो जाएं तथा उन्हें देखकर हम गदगद हो जाएं। ऐसी जगह जाने से क्या फ़ायदा, हम बिना न्योता के प्रेम के साथ प्रेमियों से मिलने जा रहे हैं और हमें देखकर मुंह लटकाकर कोई बैठ जाए तो हमें देखकर उन्हें आग लग जाए, उन्हें देखकर हमारा हृदय जल जाए। ऐसे स्थान पर सोना भी बरस रहा हो तो भी हमें नहीं जाना चाहिए। बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी क्या कहते हैं इस विषय पर? आव नहीं इज्जत नहीं नैनन नहीं सने, तुलसी वहाँ न जाइए चाहे कंचन बरसे में। शिव जी कहते हैं, देवी वहाँ कुछ भी हो रहा हो हम जाने वाले नहीं। सती जी ने कहा, आपने यहाँ बैठे बैठे कैसे सोच लिया कि हम जाएंगे और हमें देखकर वह प्रसन्न नहीं होंगे? ऐसा आपने कैसे सोच लिया? अरे यदि हम पहुँचेंगे तो पिताजी तो कान पकड़कर हमसे माफ़ी मांगेंगे कि बेटी मैं पत्र देना भूल गया। क्या करें, बड़े-बड़े कार्यक्रमों में कभी-कभी बड़े खास से खास निकटतम लोग भी छूट जाते हैं, पर ये गलती अनजाने में हो जाती है। आप चलिए तो सही, आप भोलेनाथ को आज वह प्रसंग सुन, सुनाना ही पड़ गया कि, कि जो अब तक सती जी ने सती जी से जो छुपाए बैठे थे वो प्रसंग आज भोलेनाथ को वह प्रसंग सुनाना ही पड़ गया। वह कौन सा प्रसंग, ध्यानपूर्वक सुनिए। भोलेनाथ ने पू-, पूरा प्रसंग जब विस्तार से सुनाते हुए कहा, देवी उस दिन तुम्हारे पिता के स्वागत करते हुए दक्ष को प्रणाम किया था, पर मेरी भावना को समझे बिना दक्ष ने अपना अपमान मान लिया। देवमानी देव को महत्व देता है, मैं खड़ा नहीं हुआ, मैं अपने भगवान में लीन था, मैं राम नाम का जप कर रहा था, हैं, तो इसे ही लेकर वह अपना अपमान अनुभव करने लगे और पूरी सभा के बीच में हजारों गालियां मुझे सुनाई। एक बात कहूं कि देवी सती कोई बाण मार दे, बाण का घाव होता है, पीड़ा भी बहुत होती है, परंतु औषधियों के बल से घाव भी ठीक हो जाता है, पीड़ा भी दर्द भी सब ठीक हो जाती हैं, परंतु अपने स्नेही जनों के द्वारा जो वाणी का घाव हृदय पर लगता है वह घाव कभी जीवन में ठीक नहीं होता है। जब जब उस वचन को याद करो उतने ही पीड़ादायक होता है, वह घाव कभी ठीक नहीं होता है। कहते हैं बोली जो होती है, बोली जो बोली के जो बाण होते हैं वो बहुत खतरनाक होते हैं। वह घाव दिन रात तपाते हैं। देवी मैं तो सह गया, पर मैं तुम्हारे स्वभाव को भी जानता हूँ कि तुम सह नहीं पाओगी। अपमान की पीड़ा मृत्यु से भी भयानक होती है, जो तुमसे नहीं सही जाएगी। इसीलिए मेरी बात मानो, वहाँ बिल्कुल मत जाना, तुम्हारा किसी भी प्रकार भला नहीं होगा। स्पष्ट रूप से भी भोलेनाथ जी ने समझा दिया, पर सती जी का आग्रह फिर भी शांत नहीं हुआ। सती जी बोली, देखिए महाराज, अब जो होना था सो हो गया, परंतु संबंध कोई छोटी छोटी बातों के ऊपर टूट थोड़े ही जाते हैं। वे आपके ससुर हैं और रहेंगे। अब खटपट हो गई तो एक काम कीजिए, मुझे आज्ञा दीजिए, मैं जाऊंगी और पिताजी को समझाऊंगी, वह मेरी बात मान लेंगे, आपसे भी क्षमा मांग लेंगे और आपको भी यहाँ से मना कर ले जाएंगे। यदि आप भी नहीं गए और मैं भी नहीं गई तो हम लोगों की ये घर की लड़ाई पूरे समाज में फैल जाएगी। जितने भी बड़े देवी देवता वहाँ पहुँचेंगे तो एक ही चर्चा करेंगे कि दक्ष के दामाद का झगड़ा अभी ठीक नहीं हुआ है, इसीलिए न बेटी आई और न दामाद, तो घर की बात घर की लड़ाई चारों तरफ चर्चा का विषय बने, यह कोई अच्छी बात नहीं है। आप मुझे नहीं छोड़ने, आप मुझे आज्ञा दें। भोलेनाथ समझ गए कि होनी बहुत बलवती मालूम पड़ती है, मेरा इतना समझाने पर भी सती मेरी बात नहीं मान रही है। पुरुषार्थ करने में कोई कसर नहीं छोड़नी चाहिए और उसके बाद भी बात नहीं बने तो परमात्मा के ऊपर छोड़ देना चाहिए। बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, होए सो जो राम रच राखा, को कर तरक बड़ा वही शाखा। भोलेनाथ ने बहुत प्रकार समझाकर भी जब देख लिया कि सती मान नहीं रही है तो भोलेनाथ ने कहा, देवी अब जो तुम्हें अच्छा लगता हो सो करो। और भोलेनाथ तो आंख बंद करके बैठ गए। और भगवती सती बोली, महाराज मैं तो जा रही हूँ। भोलेनाथ कुछ बोले नहीं, फिर भी नहीं बोले तो सती जी प्रणाम करके चल पड़ी। सती जी चलते चलते सोचती जा रही हैं, हे भगवान कहीं भोलेनाथ नाराज तो नहीं हो जाएंगे, कहीं असंतुष्ट तो नहीं। अच्छा दोबारा कोशिश करती हूँ, मेरे भोलेनाथ तो आशुतोष हैं, बहुत जल्दी खुश हो जाते हैं, दोबारा प्रयत्न किया तो शायद प्रसन्न हो जाएं। तो बहुत दूर तक जाने के बाद फिर लौट पड़ती हैं, फिर चरण दबाने लगती हैं, फिर अनुमति मांगने लगती हैं, पर कोई उत्तर जब भोलेनाथ की ओर से नहीं मिलता तो फिर निकल चली जाती हैं। सती जी जाने लगती हैं तो भोले बाबा धीरे से आंख खोलकर देखने लगते हैं क्या सचमुच गई। और सती जी को जब वापस अपनी ओर आते देखते हैं तो आंख बंद करके फिर बैठ जाते हैं। सती जी दुविधा में फंसी हैं, पिताजी की याद आती है, यज्ञ महोत्सव का दृश्य आंखों में नाचता है तो भागने लगती हैं और भोले बाबा का ध्यान आता है तो लौट पड़ती हैं। कभी बाहर कभी भीतर, निर्णय नहीं ले पा रही हैं, क्या करूं। अंत में निर्णय ले ही लिया कि कुछ भी हो यज्ञ में जाऊंगी। ऐसे यज्ञ कोई नित्य थोड़े ही आते हैं और सबसे मिलजुल कर बाद में आकर अपने भोले बाबा को मना लूँगी। इस तरह से सती जी ऐसा विचार कर सती जी बहुत दूर तक चली गई। भोले नाथ ने देखा कि ये तो बहुत दूर निकल गई, अब की बार लौटने वाली नहीं। तब नंदीश्वर आदि गणों को बुलाकर कहा, जाओ इन्हें आदर के साथ पहुंचाकर आओ। नंदीश्वर आदि गण दौड़े दौड़े आए। माता जी, हम सेवकों के रहते आप पैदल अकेली जावें, हमारे लिए धिक्कार है, आज्ञा करो माँ, कहाँ चलना है। भगवती सती बोली, मेरे पिता के यहाँ बहुत बड़ा यज्ञ हो रहा है, चलना चाहो तो तुम भी लोग भी चलो। सब भूत प्रेत आदि भी भगवती के साथ जय जयकार बोलते हुए चलने के लिए तैयार हो गए और चल पड़े। गणों से गिरी हुई सती महारानी यज्ञ स्थल में पहुंच गई। कल तक माँ के चरणों में जो देवता साष्टांग दंडवत करते थे, आज उन्होंने जब देखा तो तुरंत घुम मुंह घुमा लिया और अनदेखा कर दिया। सती जी को ये व्यवहार अटपटा लगने लगा। कोई भी ठीक से बात नहीं कर रहा है, कोई प्रणाम दंडवत नहीं कर रहा है। दक्ष का सख्त आदेश था कि शिव संबंधी कोई भी व्यक्ति हो, उससे जो भी संबंध रखेगा वह मेरा दुश्मन होगा। बहनों ने देखा, अभिनंदन किया, आओ आओ बहन सती, तेरे बिना तो हमारा मन ही नहीं लग रहा, और हमने सुना कि पिताजी ने तुम्हें निमंत्रण ही नहीं दिया, अरे हमें तो बड़ा बुरा लगा, पर कोई बात नहीं, अपना तो घर है, घर में निमंत्रण की क्या प्रतीक्षा करना। बहन तू तूने आकर बहुत अच्छा किया। सती ने सोचा, तुझे इनसे क्या मतलब है, मायके में सबसे अधिक महत्व तो माता का होता है, अन्यथा कोई पूछने वाला नहीं होता, केवल औपचारिकता निभाई जाती है। इसीलिए सती ने सबसे मन हटाया और सीधे माँ से मिलने के लिए चली। वास्तव में देवी सती के न आने की हार्दिक जो पीड़ा थी वह अगर पीड़ा अगर मन में थी तो वह किसको थी? माँ को थी उनकी। तो केवल उनकी माँ के हृदय में इतना बड़ा उत्सव हो रहा, परंतु माता प्रसूति अपने कक्ष में बड़ी दुखी होकर बैठी, बहुत दुखी होकर बैठी कि अचानक अपने भवन में अपनी बेटी सती को प्रवेश करते हुए देखा। प्रसूति माता का हृदय तो वात्सल्य से भर गया, परंतु वेग से दौड़कर पुत्री को अंक में गोद में भरकर हृदय से लगा लिया। सादर भलाई मिली एक माता, भगन मिली बहुत मुस्काता। मगर कोई आदर से कोई मिला तो वह केवल माता सती की जो माता थी प्रसूति मिली और भगनी मिली बहुत मुस्कुराता। अगर बहनों ने अगर मिलना हुआ तो मुस्कुराती रही, हंसी उड़ाती रही। अरे बिना नोते के आ गई तो क्या हुआ, अपना ही तो घर है, ये क्या हुआ? ये एक उपहास हुआ माता सती का। बड़े सादर के आदर के साथ भुजा पसार कर जब देवी प्रसूति माँ ने पुत्री को हृदय से लगा लगाया तो सती जी के मन को थोड़ी सी शांति मिली। परंतु जब उन देवताओं का उपेक्षित व्यवहार स्मरण आया तो चित्त में फिर चुभने लगी बातें। विचार करने लगी कि पहले मुझे अपने पिताजी से मिलना चाहिए, उन्होंने इतने प्रगाढ़ संबंध को इतनी सरलता से उपेक्षित कैसे कर दिया। जैसे ही अपने पिता से सती जी मिलने गई और दक्ष ने देखा कि मेरी बेटी सती आ रही है तो शिव संबंध होने के कारण आंखें फेर ली, मुंह घुमा लिया, न देखा न बोला न मुस्कुराया। अपने पिता के द्वारा ये उपेक्षापूर्ण व्यवहार सती जी के हृदय को और भी अत्यंत पीड़ादायक बना बन गया। पर फिर भी इस अपमान के घूंट को पी गई, अपना अपमान सह गई। परंतु जब यज्ञशाला पर दृष्टिपात नजर डाली तो छोटे-छोटे जो देवता थे उनके भी हिस्से अलग से स्थान दिए हुए थे, पर देवाधिदेव महादेव शिव जी का पूरे यज्ञ में कोई स्थान नहीं था। अब तो सती माँ से सहा नहीं गया। एक पतिव्रता अपना अपमान सह सकती है, परंतु अपने पति परमेश्वर का अपमान उससे कदापि सहा नहीं जा सकता। तुरंत भगवती सती क्रोध में भर गई। अरुद्र भागम तमवेक्ष्य चाध्वरम पित्रा च देवे कृतहेलनं विभौ। अनाद्रता यज्ञ सदस्यधीश्वरी चुकोपलोकनिव दक्षतीरुषा।
चौथा स्कंद, चौथा अध्याय, नवा श्लोक है। मैत्र मुनि कहते हैं, विदुर जी, भगवती सती ने जब क्रोध पूर्वक चारों तरफ़ दृष्टि डालकर देखा तो ऐसा लग रहा था कि जैसे माता सती आज दसों दिशाओं को दग्ध कर देंगी। माता सती के नेत्रों से अंगारे बरसने लगे। प्रजापति दक्ष को ललकारना प्रारंभ किया, अरे प्रजापति, तुझे ये पद क्या मिल गया? तूने इतने मंदाग्ध हो गए, तुमने उन भगवान शिव का अपमान किया जो साक्षात कल्याण करने वाले हैं, जो साक्षात कल्याण स्वरूप हैं। मैं शरणम सम कल्याण करोति इति शंकर है, जो मानव मात्र का कल्याण करने के लिए ही विराजमान हैं, वही शंकर हैं। शिव का तो अर्थ ही कल्याण होता है। एक बार भी जिसकी वाणी से शिव ये दो अक्षर निकल गए तो उसके जीवन भर के पाप पल भर में भस्म हो जाते हैं। यदक्षरम नाम गिरेरितम नृणाम सकृत प्रसंगाद दघमास हंतत। यदक्षरम नाम गिरेति नृणाम सकृत प्रसंगाद दगमास हंति तत। चौथा स्कंद, चौथा अध्याय और चौदहवां श्लोक है। सती जी कहती हैं, शिव नाम मुख से निकला कि जीवन भर के पाप शीघ्र ही समाप्त हो जाते हैं। शास्त्र कहते हैं, हमारे स्वामी शिव जी का अपमान करने वाले की जीभ काट लो और इतनी सामर्थ्य तुम में नहीं है तो कर्णाधिप कर्णाधीप दाय निर्यात कर, कान में अंगुली डाल लो अगर तुमसे बदला लेने की हिम्मत नहीं है, साहस नहीं है। स्वामी का अगर कोई अपमान कर रहा है, आपके गुरु का कोई अपमान कर रहा है, अगर तुम्हारे अंदर बदला लेने की हिम्मत नहीं है तो कान में उंगली डाल लो और वहाँ से निकल जाओ और चले जाओ वहाँ से। पर तो मैं तुम्हारी जीभ भी काट पाऊंगी क्योंकि तुम मेरे पिता हो और कान में उंगली डालकर यदि घर लौटूंगी तो भोलेनाथ पहुंचते ही कहेंगे, आओ दक्ष कुमारी, आओ दाक्षायणी देवी माए, कैसे क्या स्वागत हुआ, तो मैं क्या कहूँगी, क्या जवाब दूंगी। भोलेनाथ को कितना विश्वास देकर आई थी, मुझे तुम्हारे प्रेम पर कितना विश्वास था, मैं बिन बुलाए पागलों की तरह आ गई और तुमने मेरे स्वामी का यहाँ पर ऐसा अपमान किया। मुझे सबसे बड़ी पीड़ा इस बात की होगी जब भोलेनाथ मुझे दक्ष कुमारी कहकर पुकारेंगे। शिवद्रोही की बेटी मुझसे कोई कहे, ये मैं कभी नहीं सह सकती। मुझे जीवन में आज पहली बार पता चला कि मेरा जन्म एक शिवद्रोही के द्वारा हुआ है। जो मेरे प्राणधान हैं, जीवन धन हैं, जीवन सर्वस्व हैं, उनकी मैं अर्धांगिनी हूँ और मेरा जन्म उनके द्रोही के द्वारा हुआ। इस शरीर के शरीर में शिवद्रोही का रक्त है, इसीलिए अब ये शरीर मैं स्वीकार नहीं करूँगी। पर क्या करें, जब तक शरीर है तब तक ये संबंध तो स्वीकारना ही पड़ेगा। अतः इस संबंध को समाप्त करने के लिए आज मैं ये शरीर ही समाप्त कर दूंगी। मेरा ये शरीर तेरे द्वारा उत्पन्न है, इसीलिए अब इसे धारण नहीं करूंगी। और इतना कहकर माता भगवती ध्यान मग्न बैठ गईं। भोलेनाथ के श्री चरणों का ध्यान करते करते दिव्याग्नि देह से प्रकट हो गई और सद्य प्रज्वाल समाधि जाग्निना माता सती ने उस दिव्याग्नि में अपना पंच भौतिक देह को समाप्त कर दिया। जो भूत प्रेतादि गण माता सती के साथ आए थे, आए हुए थे, उन्होंने ये सब दृश्य देखा तो सुना तो एकदम क्रोधित हो गए और मारो काटो चिल्लाते हुए यज्ञशाला के ऊपर टूट पड़े। जैसे ही भूत प्रेतों के आक्रमण को देखा तो यज्ञाचार्य भृगु ने दिव्य शक्तियों को प्रकट कर दिया। इन शक्तियों ने भूत प्रेतों का मार पीट कर वहां से भगा दिया। उधर नारद जी ने भोलेनाथ को पूरा समाचार विस्तार से सुना दिया। नारद जी के द्वारा जब पूरा समाचार भगवान शिव को विस्तार से सुनाया गया कि महाराज जैसे हम थे आप भी वैसे ही हो गए। माता सती को राजा दक्ष ने यज्ञ कुंड में धक्का दे दिया तो क्रोध से भर गए भगवान भोलेनाथ। क्रोध में आकर बोले, आज यदि दक्ष बच रहा है था तो केवल सती के नाते हमारी पत्नी सती का वह पिता है, इसीलिए दक्ष क्षमा का पात्र बन रहा था। अब जब सती ही नहीं रही तो अब संबंध कैसा, अब पात्रता समाप्त हो गई। भगवान भोलेनाथ ने अपनी जटा उखाड़ कर पटक दी। देखते देखते भगवान भोलेनाथ की जटा से बड़ा ही एक विकराल महापुरुष प्रकट हो गया। कराल दस्त्रो ज्वलदग्निमूर्ध्वज कपाल माली विविध्योदतायुध। कराल द्रष्ट्रो ट्रो ज्वलदग्निमूर्धज कपाल माली विविधोद्यतायुध। चौथा अध्याय स्कंद, पांचवा अध्याय, दूसरा दूसरा श्लोक। अनेक प्रकार के आयुध चमचमाती आंखें और बड़े विशाल केस लग रहा था जैसे मूर्तिमान काल खड़ा हो गया हो। हाथ में एक बड़ा विशाल त्रिशूल धारण किए वह वीर पुरुष हाथ जोड़कर बोला, हे भोलेनाथ, मुझे आज्ञा क्या है? भोलेनाथ ने कहा, वो वीर ते भद्रम, हे वीर तेरा कल्याण हो। उसी का नाम हो गया वीरभद्र। भोलेनाथ ने आदेश दिया, दक्षम संयज्ञम जही, जाओ और यज्ञ दक्ष का यज्ञ समाप्त समाप्त कर दो, मतलब दक्ष का यज्ञ सहित समाप्त कर दो दक्ष को। अब तो वीरभद्र वेग से दौड़े, जो भूत प्रेत आदि यज्ञ से पराजित होकर पिट पिट कर आ रहे थे। उन्होंने जब वीरभद्र को देखा तो उनमें बड़ा जोश आ गया है, और जोश आएगा, अब डरने की आवश्यकता नहीं, चलो जिन्होंने हमारी पिटाई की थी चुन चुन के बदला लेंगे। भूत प्रेतों में जोश आ गया और भूत प्रेतों का शरीर तो वायु प्रधान होता है, इतने वेग से दौड़े कि तूफान आ गया और वह तूफान आकाश तक छा गया। यज्ञ के देवता उस तूफान को देखकर चक्कर में पड़ गए, देखो देखो कितनी भयंकर आंधी आ रही है, ऐसी आंधी तूफान हमने कभी नहीं देखी। भाई ये कैसा तूफान है, जरा पता लगाओ। एक बोला, अरे तुझे तो लगता है कहीं डकैती पड़ी है, डकैत सब भाग रहे हैं। और एक ने कहा, क्यों भाई, इस समय राजा प्राचीन वही का राज्य है, राजा प्राचीन वहीर राज्य में भी भला भला कोई डकैत हो सकता है, डकैती हो सकती है, वह बड़े उग्र शासक हैं। दूसरा बोला, लगता है घास चरकर गा, लाखों गायों एक साथ दौड़ती हैं तो ऐसी ही धूल उड़ती है। एक ने कहा, गावो ना काल्यंत इदम कृतो रजो, ये गायों के आने का समय नहीं तो इतनी धूल फिर कैसी। एक बोला, मुझे लगता है कि प्रलय होने का समय आ गया, ये प्रलयंकारी प्रभंजन है। एक ने कहा, प्रलय होने का समय तो कभी आया नहीं। लोको न धुना किम प्रलय कल्पते, अब तक अब जब तक देवता कुछ निर्णय ले पाते तब तक तो सनई सनई तूफान ने यज्ञशाला को ही घेरना प्रारंभ कर दिया और यज्ञ के चारों तरफ उस तूफान को आते देखा। भूत प्रेत दिखाई पड़े। देवता समझ गए अब कुछ गड़बड़ होने वाला है, भाग लो यहाँ से। जैसे देवताओं में भगदड़ मची कि वीरभद्र ने आदेश दिया, सबको बंदी बना लो, एक भी भागने न पावे। दौड़ दौड़ कर भूत प्रेतों ने देवताओं को पकड़ना प्रारंभ कर दिया।
जिसकी पकड़ में जो आ गया उसी को धर पकड़ा। भृगु मुनि उठकर भागे तो मणिमान नाम के गण भृगु जी को दबोचा। वीरभद्र ने दौड़कर प्रजापति दक्ष को पकड़ लिया। किसी ने पूषा को, किसी ने भग को, सबको पकड़कर कहा, भाई कहाँ भाग रहे हो? यज्ञ में भाग लिया है तो अपना भाग लेकर ही भागिए, खाली हाथ मत जाइए। सबको पकड़ पकड़ कर बांधना प्रारंभ कर दिया। वीरभद्र ने आदेश दिया, पूरा यज्ञ तहस नहस कर दो, सब बराबर हो जाए। तभी शिवगण यज्ञशाला पर टूट पड़े, बल्लियां उखाड़ कर उखाड़ उखाड़ कर पटकने लगे और कुछ भंडारे में घुस गए तो रायते में कुंड में हर हर महादेव डुबकी मारकर नहाने लगे। सब भंडारा चौपट कर दिया, सारी बल्लियां उखाड़ कर यज्ञ तहस नहस कर दिया। अंत में सबको बंदी बनाकर खड़े किए हुए उन भूतों में वीरभद्र ने पूछा, अब बताइए इन्हें दंड दिया जाए। भूत प्रेतादि बोले, महाराज ये सफ़ेद दाढ़ी वाले बाबा जो भृगुमुनि जो खड़े हैं, इन्होंने हमारी बहुत पिटाई कराई है, हम पिट रहे थे और ये बाबा दाढ़ी पर हाथ घुमा घुमा कर प्रसन्न हो रहे थे। इतना सुनते ही वीरभद्र को क्रोध आया, भृगुमुनि की दाढ़ी मूछ पकड़कर झटके में सारे बाल नोच डाले और दाढ़ी उखाड़कर भृगु जी को थमा दी। शिवगणों ने कहा, महाराज ये जो पूषा देवता खड़े हैं, जब हम पिट रहे थे हमारी तरफ ही करके खूब बत्तीसी दिखा रहे थे। सुनते ही वीरभद्र ने एक मुक्का जोर से मुंह में मारा और कि सारी बत्तीसी टूटकर बाहर गिरे। पूरा वेदांती हो गया बेचारा, एक भी दांत मुंह में नहीं रहा। शिवगणों ने कहा, प्रभु ये जो भग देवता खड़े हैं, हम पिट रहे थे तो हमारी तरफ आंखें आंखें मटका मटका कर खूब हंस रहे थे। तो वीरभद्र ने भग देवता की दोनों आंखें दोनों उंगलियों डालकर जो है का निकाल ली। इस प्रकार से जितने देवता सम्मिलित हुए सबका अंग प्रत्यंग विहीन करके देवताओं को तो भगा दिया, परंतु जब प्रजापति दक्ष की बारी आई तो उठाकर पटका और भोलेनाथ का ध्यान करके दक्ष का सिर उखाड़ के हवन कुंड में स्वाहा कर दिया। भोलेनाथ की जय जयकार करते हुए सब शिवगण लौट गए, परंतु जो देवता खंडित हो गए थे वह रोते रोते ब्रह्मा जी की शरण में गए। सबने अपनी अपनी दुर्दशा सुनाई। ब्रह्मा जी हंसने लगे, अरे देवताओं, बिना विचारे सो करे सो पाछे पछताए। उस यज्ञ में भाग तो हमें भी परोसा गया था, पर हम तो नहीं गए। जहाँ भगवान शिव का अपमान होगा वहाँ हम कैसे जा सकते हैं। भगवान नारायण का भी भाग था, पर नारायण भी नहीं गए। तो जब हम तीनों ही नहीं गए तो तुम क्यों चले गए? तुमने विचार क्यों नहीं किया? तुमने शिव का अपराध किया है, उन्हीं की शरण में जाओ, वह ही ठीक करेंगे और घबराओ मत, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। भगवान भोलेनाथ क्षणे रुष्ट क्षणे तुष्ट, रुष्ट तुष्ट क्षणे क्षणे, जितनी जल्दी नाराज होते हैं उतनी जल्दी प्रसन्न भी हो जाते हैं। वे आशुतोष हैं। जब देवताओं को लेकर ब्रह्मा जी पधारे, जैसे ही ब्रह्मा जी कैलाश पर्वत पर आए तो देखा कि भोलेनाथ एक विशाल बरगद के नीचे विराजमान हैं। देवताओं ने दूर से भोलेनाथ के उस विचित्र वैराग्य स्वरूप का दर्शन किया। ब्रह्मा जी से बोले, महाराज आप ही वहाँ पधारिए और उचित लगे तो हमें इशारा कर देना, हम तुरंत दौड़कर आ जाएंगे। उनके पास जाने का साहस नहीं होता तो देव समाज को वहीं बैठा कर ब्रह्मा जी सबसे पहले शिव जी के पास पहुँचे। ब्रह्मा जी को देखते ही भोलेनाथ खड़े हो गए और ब्रह्मा जी को प्रणाम करके आदर के साथ आसन दिया। प्रणाम कैसे किया? जैसे वामन भगवान कश्यप जी को पिता होने के नाते प्रणाम करते हैं। भगवान वामन साक्षात नारायण विष्णु हैं, पर व्यवहार जगत में कश्यप जी उनके पिताजी बने हैं, इसीलिए वामन भगवान को प्रणाम करना पड़ता है। इसी प्रकार भगवान भोलेनाथ तो समस्त देवताओं के परम पूज्य हैं, परंतु व्यवहार में ब्रह्मा जी की भक्ति से प्रकट होने के नाते उन्हें पिता मानकर प्रणाम कर रहे हैं। ब्रह्मा जी के ब्रह्मा जी ने दूर खड़े देवताओं को इशारा किया, मौका बहुत अच्छा है, आ जाओ। सभी देवता दौड़कर आए और सब भोलेनाथ के चरणों में साष्टांग दंडवत करने लगे। ब्रह्मा जी ने थोड़ी सिफारिश कर दी, महाराज इन पर दया करो। भृगु जी ने अपने मन की बात कहनी चाहिए। सब पर कुछ पर इस, इनका स्वभाव था कि बात बात पर जो है दाढ़ी पर हाथ फेरते थे, तो स्वभाव जैसे ही दाढ़ी पर हाथ फेरने के लिए हाथ ऊपर उठा के दाढ़ी में एक भी बाल नहीं था। इतने बेचारे शर्मिंदा हुए कि मुंह लटका कर ही रह गए और कुछ बोल ही नहीं पाए। ब्रह्मा जी ने कहा, हे भोलेनाथ अब इन पर दया करो, ये बिना दाढ़ी के रह नहीं पाएंगे, इनके स्वभाव में आ गया है और इनकी दाढ़ी आपके विरोधी यज्ञ में स्वाहा हो गई है। भोलेनाथ भी मुस्कुरा पड़े, अच्छा ठीक है, पूरी दाढ़ी तो नहीं मिलेगी, परंतु आगे आगे थोड़ी सी दाढ़ी आपको लग जाएगी, जाओ हमारा आशीर्वाद है। भृगु जी बोले, बस बस महाराज, इतने में काम चल जाएगा, कुछ होना जरूर चाहिए। पूषा देवता तुरंत आगे बढ़े, देखो महाराज मुंह में एक भी दांत नहीं रहा है।
सारी दंतावली बाहर निकाल दी। कैसे भोजन करूँगा? भोलेनाथ ने कहा, सत्तू घोल घोल कर पियो, दांतों की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पिष्ट भक्त बन जाओ। भग देवता ने कहा, देखो आंखें फोड़ दी, मैं तो अंधा ही हो गया। भोलेनाथ ने कहा, तुम मित्र देवता की दृष्टि से देख सकोगे। इस प्रकार समस्त देवताओं को स्वस्थ करते हुए जब भोलेनाथ थोड़े से अनुकूल दिखाई पड़े, तब देवताओं ने कहा, सरकार चलकर उस यज्ञ को भी सफल कर दीजिए। भोलेनाथ ने कहा, यज्ञ में भाग तो मिलने वाला नहीं, हम जाकर क्या करेंगे? सारे देवता एक स्वर में बोले, हे यज्ञ हंता भोलेनाथ, आज से जो भी यज्ञ में सामग्री अवशेष बचेगी वह अवशिष्ट सामग्री आपका ही भाग माना जाएगा। भोलेनाथ संतुष्ट हो गए, जो बच जाए बहुत है। सारे देवता भोलेनाथ को मना कर ले आए। भोलेनाथ से कहा कि महाराज यज्ञ सफल करो। भोलेनाथ ने कहा, यजमान को बुलाओ। देवता बोले, सरकार यजमान का धड़ तो ये पड़ा है और सिर स्वाहा हो गया है। भोलेनाथ को ससुर जी की दुर्दशा देखकर दया आ गई। <clears throat> तुरंत बकरे का सिर जोड़कर ससुर जी गदगद कंठ हो गया और नेत्र सजल हो गए। दक्ष ने भोलेनाथ के चरणों में प्रणाम करते हुए बड़ी सुंदर स्तुति प्रारंभ कर दी। हे भोलेनाथ, आपने मुझे दंड देकर मुझ पर बड़ा भारी अनुग्रह किया था, क्योंकि मैं बहुत उदंड हो गया। और दंड किस लिए दिया जाता है कि सुधर जाए, और दंडी दंड उसी को दिया जाता है जिसे हम अपना समझते हैं। कई बच्चे उत्पात मचा रहे हों, उदंडता कर रहे हों, तो हम अनदेखा करके चले जाएंगे, हमें क्या लेना देना। पर उनमें से अपना कोई बच्चा दिखाई पड़ जाए तो उन उदंडों के साथ स्वयं उदंडता कर रहा है तो हम उसे ज़रूर पकड़कर एक चपत लगा देते हैं, क्योंकि उसे हम अपना समझते हैं, पर उस पर हमारा अधिकार है। तो जिससे प्रेम किया जाता है उसी को दंड देने का अधिकार भी रखा जाता है। तो हे भोलेनाथ, आपने मुझे अपना समझा और अपनत्व के नाते ही मेरी उदंडता पर अंकुश लगाने के लिए आपने मुझे दंड दिया। एक ग्वाला गायों को चराता है, पर अपनी गायों से बड़ा प्रेम करता है। इतना प्रेम करता है कि जंगल में कोई हिंसक जानवर कदाचित गाय के ऊपर आक्रमण कर दे तो अपने प्राणों की बाजी लगाकर गौ माता की रक्षा करता है। और वही गाय यदि उत्पात करे, यहाँ वहाँ नुकसान करे तो डंडा से भी मार देता है। जितना अपनी गायों से प्रेम करता है उतना ही मारने का अधिकार भी रखता है।
प्रजापति दक्ष भोलेनाथ की मधुर स्तुति कर रहे हैं, पर बकरे का मुंह है तो बकरे की भी भाषा में बोल रहे हैं। सुन सुनकर भोलेनाथ को बड़ी जोर जोर से हंसी आ रही है। इसीलिए आज भी भोलेनाथ के भक्त शिव जी की पूजा करते समय बम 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 बकरे की तरह बोलते हैं, क्योंकि बकरे की तरह बम बम करते ही भोले बाबा को ससुर जी याद आ जाते हैं और भोले बाबा प्रसन्न हो जाते हैं। जहाँ भोले बाबा प्रसन्न हुए तत्क्षण उन सबके बीच में भगवान लक्ष्मी नारायण प्रकट हो गए। समस्त देवताओं ने क्रमशः भगवान नारायण की स्तुति की और सबसे अंत में ब्राह्मणों ने मिलकर प्रभु की स्तुति करते हुए कहा, हे नारायण, समस्त यज्ञ के अंग आपके ही हैं, आप साक्षात यज्ञ रूप ही हैं हो, आप ही हविष्वान हो, आप ही हविष्वान के भोक्ता हो, आप ही मंत्र हो, आप ही समुदाय हो, आप ही कुशा हो। आपने ही पूर्व में जल में डूबी हुई पृथ्वी को ऐसे उद्धार किया जैसे कोई गजराज सरोवर में प्रविष्ट होकर कमलनी को उखाड़ कर चला आता। अब गजराज को कमलनी को उखाड़ने में क्या कष्ट लगे, ऐसे ही आपने जल में डूबी हुई इस धरा देवी का आपने हिरण्याक्ष के चंगुल से उद्धार किया। आपने पशुओं को देखा होगा, प्राय जल में से जब बाहर निकलते हैं तो अपने शरीर के शरीर को बड़े जोर से छटखटाते हैं। ऐसे ही भगवान बारह रूप में जब जल में प्रविष्ट हुए और पृथ्वी को बाहर लाकर यथास्थान विराजमान करके अपने शरीर को इतनी जोर से छट छट छटकाया कि भगवान बारादेव के रोमकूप धरा पर रह गए, गिर गए और वे ही कुश बनकर प्रकट हो गए, जो समस्त यज्ञों के शुभ कार्यों को संपन्न करते हैं। प्रत्येक शुभ कार्यों में कुश का प्रयोग सबसे पहले किया जाता है, क्योंकि ये कुश साक्षात बारह भगवान के रोमकूप हैं। इसी प्र, इस प्रकार भगवान की सुंदर स्तुति की भगवान ने सबको समझाया। श्री भगवान बोले, देखो भाई देवताओं, मुझ में ब्रह्मा में और शिव में किसी भी प्रकार का भेदभाव न रखना। मैं भी ब्रह्मा बनकर सृजन करता हूँ तो मैं ही विष्णु बनकर पालन करता हूँ तथा मैं ही रुद्र बनकर संहार करता हूँ। तीनों मेरे स्वरूप हैं। शिवस्य हृदय विष्णु, विष्णोश्च हृदय शिव। शिव है। शिव जी के हृदय में विष्णु और विष्णु के हृदय में शिव। कौन पुजारी, कौन पूज्य, कौन प्रेमी, कौन प्रेमास्पद कह पाना बहुत कठिन है। परस्पर दो चकोर दो चंदा भोलेनाथ राम जी को अपना इष्ट मानकर राम कथा भवानी को सुनाते हैं। राम कथा सुनने के लिए कभी हंस बनकर काकभूषण जी के पास आते हैं तो कभी सती जी को लेकर अगस्त महर्षि के पास जाते हैं। राम कथा के परम रसिक हैं भगवान भोलेनाथ।
रच महेश निज मानस राखा। सबसे पहले रामायण की रचना भोलेनाथ ने ही की थी, परंतु जब शिव भक्तों की बात आवे तो सबसे पहले भगवान नारायण ऐसे शिव भक्त हैं कि एक हजार कमल नित्य चढ़ाते थे, पर एक दिन पूजन में एक कमल पड़ गया, एक कमल कम पड़ गया तो विष्णु जी विचार करने लगे कि कैसे पूर्ति की जाए। अरे लोग कहते हैं कि मुझे लोग पुंडरीकाक्ष कहते हैं, तो भगवान नेत्र ही भगवान ने निकाल कर भोलेनाथ पर समर्पित कर दिया। ऐसे शिव भक्त हैं जो वैष्णवों की बात आवे तो भगवान शिव सबसे आगे, और शैवों की बात आवे तो भगवान विष्णु सबसे आगे हैं। दोनों एक दूसरे के उपासक हैं। राम जी महाराज लंका पर विजय पाने के लिए भोलेनाथ को रामेश्वर के रूप में प्रतिष्ठापित करके पूजन करते हैं, विधिवत नाम देते हैं रामेश्वर। भक्तों ने पूछा अर्थ ही कर दीजिए। राम जी ने अर्थ कर दिया, रामस्य ईश्वर रामेश्वर। राम को जो ईश्वर है, जो राम का जो ईश्वर है वह रामेश्वर है। उस समाज में तुरंत भगवान भोलेनाथ प्रकट होकर बोले, नहीं नहीं, ये अर्थ नहीं है। भक्तों ने पूछा महाराज तो क्या अर्थ है? भोलेनाथ ने समास बदल दिया, राम है ईश्वरो यस्य सह रामेश्वर। राम है ईश्वर जिनके उनका नाम है रामेश्वर। उन्होंने राम जी को अपना ईश्वर सिद्ध कर दिया। इसीलिए दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। इसीलिए इनमें किसी को प्रकार का भेद ना समझें। जो भगवान राम हैं वही भोले हैं, शिव हैं, और जो शिव हैं वही राम हैं। भगवान शिव संकार संहार संहारक देव हैं, उनका स्वरूप तो सामला होना चाहिए और भगवान नारायण पालनहार हैं। अतः सत्व प्रधान होने से भगवान नारायण का स्वरूप गौरांग होना चाहिए, परंतु बात बिल्कुल विपरीत है। शिव जी कपूर की तरह गोरे हैं। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितं नमामि। और जब भगवान नारायण पर दृष्टि डालते हैं तो बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी रामचरितमानस में लिखते हैं, नील सरोरिह नीलमणि नील नील दर श्याम, लाजई तन शोभा रख कोट कोट सतो काम।
जो जिन्हें गोरा होना चाहिए वे सांवले हैं और जिन्हें सांवला होना चाहिए वे गोरे हैं। ये उल्टा इसलिए हो गया कि शिव जी का सतत ध्यान करते करते जो शिव जी की श्यामलता थी वह नारायण में समा गई और नारायण का सतत ध्यान करते करते नारायण का जो गौरांग रूप था वह शिव जी में समा गया। इसीलिए शिव जी कर्पूर के समान गौरवर्ण हो गए और नारायण सांवले हो गए। विवाह के बाद कन्या का पति परमेश्वर हो जाता है, पर पति परमेश्वर का ये अर्थ नहीं होना चाहिए कि सास ससुर देवर जेठ आदि को आंख दिखाने लगे। हमें तो केवल पति देव से मतलब है और किसी से कोई मतलब नहीं। ये भी तो उचित नहीं, क्योंकि परिवार में सबका आदर रखते हुए समर्पण तो पति में होना चाहिए, पर सम्मान तो सबका करना चाहिए। उसी प्रकार इष्ट तो एक होना चाहिए, एक इष्ट में ही हमारा आत्मनिवेदन और समर्पण होना चाहिए, पर सम्मान तो सभी को देना चाहिए। यही बात भगवान ने सभी को समझाई। कहते हैं एक साधे सब सदे, सब साधे सब जाय। एक के साधने से सभी सिद्ध हो जाते हैं। श्री मैत्रेय मुनि कहते हैं, विदुर जी यही कारण था कि माता सती ने देह त्याग किया और अगले जन्म में हिमालय की पुत्री पार्वती के रूप में प्रकट हुई। पुनः घोर तपस्या करके अंत में भोले बाबा को प्रसन्न कर लिया। धूमधाम से बारात लेकर भोले बाबा आए और उसी उन्हीं सती को पार्वती के रूप में पुनः प्राप्त कर लिया। माता बहनों को भगवती सती की कथा से प्रेरणा मिलती है। जैसे कि विवाह के समय अग्नि के समक्ष पंडित जी वचनों में कहते हैं, उद्याने च मद्यपाने पिता गृहे गमने च आज्ञा भंगो न कर्तव्यम वरवाक्यम चतुष्टकम। अगर माता और बहन इन वचनों को माने तो कभी घर में पति पत्नी में झगड़ा ही उत्पन्न नहीं हो सकता। पंडित जी द्वारा जब यह वचन दिए जा रहे होते हैं उस समय अग्नि साक्षी होती है। और अग्नि क्या है? अग्नि देवता है। जब हम अग्नि देवता को भी झूठा मानकर वचनों को पालन नहीं करते हैं तो जरूर घर में कलह उत्पन्न होता है। आज जितने भी तलाक हो रहे हैं, यही वजह है कि माता बहन अग्नि के समक्ष इन वचनों की शपथ लेने के बाद भी नहीं मानते। इसलिए हमें पंडित जी द्वारा फेरों के समय पर दिए गए वचनों का पालन करना चाहिए। ऐसा नहीं कि केवल माता बहनों को ही यह चार वचन अग्नि के सामने दिए जाते हैं, जबकि पुरुषों को तो धर्म पत्नी मतलब अर्धांगिनी का साथ निभाने के लिए सात सात वचन दिए जाते हैं। वह भी अपने वचनों को ठीक से पालन नहीं करते, जबकि पुरुष भाइयों को भी अपने वचनों का ठीक से पालन करना चाहिए।
दर्शकों, अगर आपको हमारी यह सती कत सती चरित्र अच्छा लगा हो सुनने में तो ज़रूर आप कमेंट करिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। आपसे पुनः निवेदन करता हूं कि हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमारा उत्साहवर्धन हो और हम इसी प्रकार की अच्छी अच्छी कथा आपको सुनाते रहें। मैं विदा लेता हूँ। राधे राधे, जय श्री राधे।